सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Sansaniwal Dairy Farm पे। आज की एक और वीडियो लेके आ रहे हैं जाने माने Bull-Karan की। काफ़ी सारी दो तीन वीडियो पहले भी अपने चैनल पे आ चुकी हैं, आज एक बार फिर से लेके आ रहे हैं। वीडियो में देखेंगे बहुत ही शानदार bull और इसकी मां के साथ भी हमने एक वीडियो बनाई थी जो कि थोड़े दिन पहले, लगभग मेरे ख्याल से आठ दस महीने पहले बनाई थी, जब उस वो बच्चा देने के बिल्कुल नज़दीक, शायद कटड़ी को जन्म दिया हुआ था उस टाइम पे। तो बहुत ही शानदार क्वालिटी की कटड़े की माँ है इसकी माँ को लगभग पहले ब्यात से हम देख रहे हैं और अभी काफ़ी उम्र में हो चुकी है। बहुत बढ़िया दूध वाली भैंस है और बहुत ही कम मैं कहूँगा रिकॉर्डेड bull मार्केट में है, झूठ का धंधा ज़्यादा चला हुआ है। बात करेंगे सोनू भाई से, डॉक्टर साहब हैं, खुद प्रैक्टिस करते हैं वेटनरी की और कटड़ा बहुत मेहनत करके दिल लगा के भाई साहब ने तैयार किया है। और हरियाणा जिसको जाना जाता है मुर्रा के लिए, और मुर्रा को पहचान दिलाने वाले बहुत बड़े बड़े bull हरियाणा में हुए हैं, उसी कैटेगरी में हम इस bull को आगे इन फ्यूचर देखेंगे। अभी मैच्योर होने लगा है धीरे धीरे, बात करेंगे, पूछेंगे, डिटेल से जानकारी लेंगे। और जो हरियाणा, वो हरियाणा जो जहाँ से बहुत शानदार क्वालिटी की भैंसें रूटीन में निकलती रहती हैं, वो इतने बड़े बड़े बहुत ही शानदार क्वालिटी के कटड़ों के कारण ही निकलती हैं। सोनू भाई से पूछते हैं, डिटेल से जानकारी लेंगे। Bull का नाम मैंने बता दिया करण, और सारा कुछ इसके बारे में पूछते हैं। सोनू भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार जी भाई साहब।
तो सोनू भाई, करण की एज कितनी होगी, उम्र कितनी होगी?
सवा तीन साल के करीब हो गए जी।
सवा तीन साल की उम्र हो चुकी है। तो सोनू भाई, इसकी माँ का दूध कितना है?
इसकी माँ का दूध तेईस किलो छः सौ पैंतालीस ग्राम हरियाणा HLDB के अंदर है जी।
तेईस किलो छः सौ पैंतालीस ग्राम हरियाणा HLDB की रिकॉर्डिंग में जाटू लुहारी गांव में रिकॉर्ड हुआ था। पहले ब्यात में जब वो थी शायद उस टाइम पे अठारह किलो दूध रिकॉर्ड हुआ था उस टाइम पे, हैं हाँ साढ़े अठारह किलो दूध हुआ था उस टाइम पे।
साढ़े अठारह साढ़े अठारह के।
हमारे फार्म की भी कुछ भैंसें उस कंपटीशन में लगी हुई थी और बहुत ही शानदार क्वालिटी की भैंस। साथ ही इस वीडियो के साथ हमारी कोशिश होगी इसकी माँ का भी दिखाया जाए। बहुत बड़े अडर की, बहुत ही शानदार क्वालिटी का अडर है, बॉडी स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, बड़ी हो चुकी है लेकिन आज भी ऐसे लग रही है जैसे बहुत ही जवान जोटी है। तो सोनू भाई, इसका Semen भी तैयार करवा दिया कटड़े का आपने?
हाँ जी, Semen तैयार करवा रखा है, पिछले साल भी तैयार करवाया था, बच्चे आने लग रहे हैं, अब की बार दोबारा फिर Semen तैयार करवा रखा है।
हाँ हाँ। बच्चे कैसे आ रहे हैं भाई?
बच्चे शानदार से शानदार बच्चे आने लग रहे हैं। किसी बच्चे की पूंछ सफ़ेद भी आ जाती है, थोड़ी बहुत जेड ब्लैक भी आते हैं, सभी क्वालिटी के बच्चे।
सारी तरह के बच्चे हैं, लेकिन बॉडी जो बॉडी वेट है वो लंबाई ऊंचाई के अच्छे हैं।
लंबाई ऊंचाई के पीछे से हुक बोन, पिन बोन अच्छे शानदार से शानदार चौड़ाई पे आ रहे हैं। और थनों की लंबाई वो चौड़ाई का हिसाब भी बिल्कुल शानदार से शानदार आ रहा है।
ठीक है,
और कटड़े भी काफ़ी आए हुए हैं, फेसबुक पे मैंने डाले हुए हैं, पोस्ट में डाल रखे हैं।
तो ठीक है,
और सौ कटड़ियों को मैं टैगिंग कर रखी है। आगे फ्यूचर में, आगे भविष्य में दिखाएंगे कि इस bull की कटड़ी कितना कितना दूध निकाल रही है, उनको रिकॉर्ड करवाएंगे हम।
अच्छा, सौ कटड़ियाँ आपकी नॉलेज में है, बहुत बढ़िया बात है।
हाँ जी,
सौ कटड़ियों को टैगिंग कर रखी है, उनका दूध भी दिखाएंगे इन फ्यूचर भाई। तो इसका फादर तो अर्जुन है ना भाई साहब?
हाँ जी।
तो कौन से कंपटीशन में अब तक आपने पार्टिसिपेट कराया bull को?
सिंगवा से लेके सिंगवा, कुंगड़, करनाल, कुरुक्षेत्र और मेरठ, झज्जर, सभी जगह पे इसको।
सारी जगह पार्टिसिपेट किया है और कहीं से भी खाली हाथ कटड़ा लौटा नहीं है।
हाँ जी,
तो मैं दिखाना चाहूँगा, सवा तीन, साढ़े तीन बताई ना उम्र, सवा तीन साल की उम्र में कटड़ा देखिए, बहुत ही बेहतरीन, बिल्कुल छोटा सींग, चेहरा बहुत सुंदर, गर्दन काफ़ी लंबी और चमड़ी देखिए, पूरे के पूरे शरीर पे जो नसें हैं वो बिल्कुल तनी हुई हैं।
सवा तीन साल।
शाम के टाइम लगभग दिन ढलने को है, उस टाइम पे हम ये वीडियो बना रहे हैं। अगर दोपहर में वीडियो बनाई जाती कड़ाके की धूप में तो आप नसें और भी ज़्यादा चमकदार देख पाते bull की। देखिए पीठ बहुत ही शानदार और बहुत ही शानदार ऊंचाई का bull है। कई बार हम बुजुर्गों से के पास बैठते हैं तो सुनते हैं बड़े bull के बहुत फ़ायदे होते हैं, बहुत ही बढ़िया शो क्वालिटी की कटड़ियाँ बड़े बुलों से पैदा होती हैं। और जब कंपटीशन वगैरह होता है तो बड़े साइज़ का कोई भी पशु अगर पार्टिसिपेट कर रहा हो, चाहे वो भैंस हो चाहे वो कटड़ी हो, तो साइज़ बहुत ज़्यादा मैटर करता है किसी भी कंपटीशन में। देखिए पीठ पुट्ठा बहुत ही शानदार, बहुत ही अट्रैक्टिव कटड़ा। और जिन भाइयों ने इसकी माँ को देखा है वो मैं कहूँगा अगर Semen की बात करें तो एक बार इस कटड़े का Semen लगवाए बिना नहीं रहेंगे जिन्होंने इसकी माँ को देखा है। तो डॉक्टर भाई इसका मोबाइल नंबर क्या देना चाहेंगे आप वीडियो में?
दो सौ निन्यानवे बाईस सत्तर दो सौ आठ।
नौ सौ निन्यानवे बाईस सत्तर दो सौ आठ।
एक नंबर और है, सत्तर एक सौ उनसठ तिहत्तर चार सौ छत्तीस।
हाँ हाँ बताओ। हाँ हाँ तिहत्तर चार सौ छत्तीस, ये दो कॉन्टैक्ट नंबर है। तो भाई साहब इसको फीड में क्या दे रहे हो? दाने में।
फीड में भाई साहब गेहूं का दलिया और जौ का दलिया और चना, सोयाबीन और चोकर जी, बिनौला और तेल हम देते नहीं इसको।
हाँ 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 चोकर, ठीक है। बिनोड़ा और तेल Semen के कारण नहीं देते।
हाँ जी,
बॉडी वेट ज़्यादा भी नहीं है कटड़े का तो कम भी नहीं है, ऐसा कटड़ा है जो ब्रीडिंग के लायक जिसे हम कहेंगे, ज़्यादा थल थल ज़्यादा मांस भी नहीं है और बढ़िया कटड़ा है कि मैटिंग के लिए जो थोड़ा सा स्लिम ट्रिम होगा तो ही बढ़िया रहेगा मेरे ख्याल से। और सीमन बैंक वाले तेल, घी और बिनोड़ा ये बंद भी करवा देते हैं किसी भी bull का। तो सोनू भाई कहाँ कहाँ सप्लाई दे रहे हो सीमन की आजकल? घर से ही दे रहे हो या कोई आ, वो सप्लायर वगैरह भी पक...
सप्लायर एक है सिवाड़ा गांव से टीनू, और बाकी तो ज़्यादातर तो हमारे घर से ही सीमन जाता है, बाहर से सीमन की हम कोई जवाबदारी भी नहीं देंगे।
अच्छा।
घर से जो सीमन जाएगा उसकी जवाबदारी होगी।
हम्म हम्म।
एक जो सीन वो टीनू है सप्लायर हमारा, उससे जो है वो उसकी जवाबदारी हम देंगे।
हाँ हाँ। कौन से गांव से है टीनू भाई?
सिवाड़ा गांव से।
शिवाड़ा से, ठीक है। तो ये देखिए बहुत ही शानदार कटड़ा आज हमने देखा। ज़्यादा बड़ी वीडियो खींचेंगे भी नहीं, जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना आपको कैसा लगा कटड़ा। करण bull नाम रखा है भाई ने और बहुत ही बेहतरीन। मैं दो एक बार आपको मैंने एड्रेस नहीं बताया, एड्रेस बताना चाहूँगा भाई का। जो गांव है वो प्रेम नगर है, भिवानी जो रोड है, भिवानी हांसी रोड है, उस रोड के ऊपर पहला गांव है। बिल्कुल जो ये पावर हाउस है, बिजली घर है, इसके बिल्कुल सामने भाई साहब रहते हैं। सामने बोर्ड भी लगा रखा है भाई ने bull के नाम से ही। सीमन भी अगर कोई भाई इस रोड पे निकलते हुए लेना चाहता है, bull देखना चाहता है, ऑन रोड भाई का जो है घर बना रखा है, फार्म बना रखा है, यहीं रहते हैं। किसी भी टाइम आप, आप आके संपर्क कर सकते हैं। कमेंट्स में ज़रूर बताना कैसा लगा आपको कटड़ा, और जो भी भाई वीडियो के एंड तक बने रहे सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं एक बात छोटी सी और कहूँगा, किसी भी bull का अहम योगदान होता है आगे जो हम कटड़े कटड़ियाँ जो हमारे किसानों के घर आ रहे हैं उसमें, तो जितने भी किसान भाई हैं वो सोच समझ के सीमन का चुनाव करें। और एक स्पेशल हरियाणा के किसान भाइयों के लिए मैं कहता हूँ, आप अपनी कमर कसोगे, अच्छे सीमन का चुनाव कर, करोगे तो ही आप मार्केट में टिक पाओगे, क्योंकि आज की डेट में बहुत ज़्यादा अवेयरनेस अच्छे बुलों की, अच्छे सीमनों की होगी है। तो आप हरियाणा का जो पशुपालक है उसकी ज़्यादा जवाबदारी बनती है कि उसके घर पे जो हरियाणा को जाना जाता है मुर्रा के लिए, वो कभी टूटे ना वो चैन। तो आप अच्छे से अच्छे बुलों का चुनाव करें, चाहे वो पंचायतों में करें, चाहे अपनी भैंसों के ऊपर सीमन रखवाने में करें। कमेंट्स में ज़रूर बताना आपको कैसा लगा ये bull जो आज हमने दिखाया सोनू भाई डॉक्टर भाई के पास, और सीमन भी इसका तैयार है, तो आप फ़ायदा उठा सकते हैं bull का सीमन अपनी भैंसों के ऊपर लगवा के। ठीक है भाइयों, सभी भाइयों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारी ये वीडियो Facebook पेज पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं, चैनल पे पहली बार जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो बहुत ही शानदार बनी है, bull बहुत ही शानदार है। वीडियो को देखते ही सबसे पहले आप लाइक, लाइक इसका मैं कहूँगा ठोक दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। ये सारे जो काम करोगे आप, इससे हमें कोई ज़्यादा ये नहीं है कि पैसा बनने वाला है, केवल और केवल आपका एप्रिसिएशन मिलेगा और हमें ये पता चलेगा कितने भाई हमारी वीडियो को लाइक कर रहे हैं। सभी भाइयों का दिल से धन्यवाद, चाहे वो देश से हों, विदेश से हों, अरबियन कंट्री, यूरोपियन कंट्री, कहीं से भी हो, इंडिया, पाकिस्तान, सबका दिल से धन्यवाद जो आप इतना हमारे चैनल को प्यार दे रहे हैं। सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।